गुड मॉर्निंग अल ओफ यू आइम गॉइंग तो टीच और फॉर चैप्टर क्लास टू सब्जट जी के टूड़े आवर टॉपिक गुड हैबिट्स इस्टूरेंज आज का आपका चैप्टर टू अपिक है गुड हैबिट्स अच्छी आदतें इस्टूरेंज गुड एंड हैपी फर्स्ट आई विल टेल यू वाट यू शुट दू बिफोर और आफर इटिंग इस्टूरेंज वाट्ट में समझान चाहते हूं आप लोगों कि पहले ऑडिटिंग के बाद क्या ज़रूरी है वुड हैविट्स गुड हैविट्स करने के लिए वाट्स यूर ह मैंसा फ्रेश फूड और क्लीन फूड खाना चाहिए दो नौट इट टू मच फूड दू नौट टॉक विल इटिंग इस्टूरेंज हम लोगों को खाने के बाद टॉक नहीं करना चाहिए चाहए चाहँ यूर फूड वेल और हम लोगों को भोजन को अच्छे से चबा कर ड्राय यूर हैंड विट एक लीन हैंकर चीफ फूर एट टावल इस्टूरेंज हम लोगों को खाने के बाद हम लोगों को हैंड को अच्छे से वोश कहना चाहिए और हैंकर चीफ और टावल से ड्राय हैंड की साप पोशना चाहिए अे नो आव इनाऊ जो तेल यूसम तिपश गुड एप्विट्स के लिए आप अपने आपो किस तर लागो हर दिन फूस्ट ब्रस्ट स्ट यूर टीट आवर ने यूर्वानिक दैली इन दा मूर्न और नॉरी घ्यर विट्टम यूरूर आन कॉम keep your home clean and tidy keep your classroom clean next I will tell you about some general good habits that children should follow general good habits which I want to tell you which you follow is very important aware the rules of the school be punctual do not be late school students aware the rules of the school schools to follow your good habits be punctual do not be late school be regular in your studies and in your work do not postpone your studies or work to the next day और अपने work को postpone नहीं कर चाहिए अगले दिन के लिए let me tell you some good manners that you need to follow कुछ good manners जो मैं बताना चाहती हूँ जो आप follow करना आपके लिए important है obey your parents, teachers and elders respect your parents, teachers and elders आपको अपने से बड़ें को अपने से बड़ों का रिस्पेक्ट करना good habits, good manners अगर आपसे mistake होती तो sorry बोलना भी या आपके good manners है students इसे आप अपने life में और भी अच्छे students बनोगे यह सारे रूल्स को follow करेंगे तो students अब हम लोग बुक में good habits दिये में हम लोग इसके बारे में sentences के बारे में पढ़ेंगे first heading, read the given lines and tick the right option students हम लोग को इस sentences में right option को tick करना है first option, get up late and early in the morning students हम लोग सुफ़ज क्या होते, late उठते हैं जल्दी उठते है early, जल्दी उठते है अब यहलिम टिक करेंगे brush चोती, twist a day twist in a day always eat healthy food exercise every day sometimes to keep fit exercise every day to keep fit speak, do not feel eating do not speak, feel eating students हम लोगो खाने के वक्त बोलना नहीं चाहिए do not always obey your elders हम लोगों को बढ़ों का respect आदर करना चाहिए do need to taste, always help your friends हम लोगों को अपने फ्रेंड का हमें सहाँ help करनी चाहिए watch TV late at night for one hour every day this means हम लोगों को TV one hour देखना चाहिए हर दिन do your homework regularly and sometimes हम लोगों को अपना homework को regularly करना चाहिए go to bed late and early at night हम लोगों को रात को जल्दी सोना चाहिए the home assignment stick here the picture of good boy यहां पर आपको अपने picture को पेस करना है जो आप अगर आप इस good habits को अपना तो आप गूड़ बोई हैं अब अपने life में बहुत प्रोग्रेस करोगे इस good habits को good manners को अपना कर this man children with good manners be loved will be loved by all I know you are good children thank